हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips and blog में। तो आज हम बनाएँगे रियल ऑरेंज से orange ice cream. ये हम सबका फेवरेट आइसक्रीम होता है friend. Refreshing summer vacation ice cream बनाएँगे एकदम रियल फ्रूट से। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें और एक लाइक और प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। अगर चैनल में नए आते हैं तो लाइक, सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं एकदम आसान तरीके से।
तो इसके लिए हम तीन ऑरेंज लिए हैं। इसको इस तरीके से बीच से काट लेंगे चाकू की सहायता से। तो हम सारे ऑरेंज को काट लिए हैं बीच से। अब हम इसका छिलका निकाल लेंगे, इस तरीके से छिलका उतार लेंगे फ्रेंड। ऑरेंज का जूस निकालना है, आप चाहे तो अगर आपके पास जूस वाला मशीन हो तो उसके सहायता से भी निकाल सकते हैं, लेकिन हम नींबू निचोड़ने वाले से ही ऑरेंज का जूस निकालेंगे। आप पतला कॉटन कपड़ा में भी डालकर ऑरेंज को निचोड़ सकते हैं, उससे भी आसानी से ऑरेंज का जूस निकल आता है।
तो इस तरीके से निकाल लेना है सारे छिलके को।
तो हम सारे छिलके को निकाल लिए हैं ऑरेंज का। तो अब हम इस तरीके से छन्नी लेंगे और जिससे नींबू का रस निकालते हैं उसी में रखकर ऑरेंज को दबाते जाएँगे, आसानी से रस निकल आएगा फ्रेंड। इस तरीके से आप देख सकते हैं। इसी तरीके से हम सारे ऑरेंज का जूस निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड कितने आसानी से ऑरेंज का जूस निकल रहा है नींबू का रस निकालने वाले से। तो इसी तरीके से हम सारे ऑरेंज का रस निकाल लिए हैं, आप देख सकते हैं। छन्नी में छन भी गया है, जो एक्स्ट्रा इसमें बीज छिलके रेशे जो था सारा निकल गया है। अब हम जूस को एक कटोरे में ले लेंगे। आप देख सकते हैं एक कटोरी भरकर ऑरेंज का जूस हुआ है। तो एक बड़ा बर्तन में ले लेंगे। उसी कटोरी से हम तीन कटोरी पानी लेंगे। एक कटोरी जूस में तीन कटोरी पानी लेंगे। कलर आने के लिए एक चुटकी ऑरेंज फूड कलर लेंगे। यह ऑप्शनल है, आप नहीं भी डाल सकते हैं, लेकिन हम डाल रहे हैं, इससे थोड़ा अच्छा कलर आएगा, एकदम बाज़ार जैसा, ऑरेंज जैसा एकदम अच्छे टेस्ट आने के लिए हम इसमें ऑरेंज का छिलका डालेंगे। एकदम ऑरेंज वाले पार्ट को आप देख सकते हैं इस तरीके से। वाइट वाले पार्ट को नहीं लेना है क्योंकि ये ज़्यादा कड़वा होता है। चाकू की सहायता से एकदम ऊपर के परत को छीलकर डालेंगे ऑरेंज ऑरेंज वाले पार्ट को, इससे अच्छे टेस्ट आएँगे एकदम रियल ऑरेंज के जैसा।
आइसक्रीम में टेस्ट आएगा फ्रेंड। इस तरीके से आप देख सकते हैं, हम बस ऊपर वाले भाग को लेते हैं, वाइट वाले पार्ट को नहीं ले रहे हैं क्योंकि ये ज़्यादा कड़वा होता है। वाइट वाले पार्ट को डालने से फिर आइसक्रीम हमारा कड़वा लगेंगे, अच्छे टेस्ट नहीं आएँगे। इसलिए ध्यान रखने वाले बात है फ्रेंड, अगर आप ऑरेंज का छिलका डाल रहे हैं तो बस ऊपर वाले परत को ही डालें। अब हम इसमें एक कटोरी भरकर चीनी डालेंगे। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो पूरे एक कटोरी भरकर चीनी डालें, जितना जूस डाले हैं। अगर थोड़ा कम मीठा पसंद करते हैं तो उससे थोड़ा सा कम डालें, एक कटोरी से हल्का सा कम डालें।
लेकिन आइसक्रीम मीठा ही अच्छा लगता है, इसलिए हम सजेस्ट करेंगे कि आप एक कटोरी भरकर ही चीनी डालें फ्रेंड।
Orange आइसक्रीम को क्रीमी टेक्सचर देने के लिए हम एक चम्मच मैदा और एक चम्मच अरारोट डालेंगे। इसका घोल तैयार करेंगे थोड़ा सा पानी डालकर, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर। इससे हमारे आइसक्रीम एकदम क्रीमी स्मूथ टेक्सचर में बनकर तैयार होगा, हार्ड नहीं बनेगा, बर्फ़ जैसा नहीं बनेगा। ये एकदम बाज़ार जैसा परफेक्ट क्रीमी टेक्सचर में बनकर तैयार होगा फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं हमारा अरारोट और मैदा का घोल तैयार हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे ऑरेंज वाले जूस में और अच्छी तरह से मिला लेंगे। अगर आपके पास अरारोट नहीं है तो दो चम्मच मैदा ले लें। अब हम गैस में चढ़ा दिए हैं ऑरेंज को, ऑरेंज जूस को। हाई फ्लेम में चलाते हुए 20 मिनट तक पकाएँगे फ्रेंड। एकदम हाई फ्लेम में चलाते हुए पकाएँगे, छोड़ेंगे नहीं। जैसे जैसे जूस में उबाल आएगा, जूस में थिकनेस आने लगेगा। आप देख सकते हैं जूस में उबाल आने लगा है। तो जूस में हम जो मैदा और अरारोट का घोल डाले थे, इससे हमारे जूस में जल्दी से थिकनेस आने लगता है। इसीलिए चलाते हुए पकाना है, छोड़ना नहीं है। 20 मिनट तक लगातार चलाते हुए पकाएंगे ताकि हमारे ऑरेंज का जूस जो है और मैदा अरारोट जो डाले हैं घोल बनाकर अच्छी तरह से पक जाए और एकदम बाज़ार जैसा परफेक्ट हमारा आइसक्रीम बनकर तैयार हो। तो आप देख सकते हैं जूस में थिकनेस आ गया है, गाढ़ा हो गया है फ्रेंड, आप देख सकते हैं। अब हम गैस को बंद कर ठंडा होने देंगे आधा घंटा तक।
जूस हमारा ठंडा हो गया है अच्छी तरह से। आप देख सकते हैं कितने अच्छे कलर भी आए हैं। तो इस तरीके से हम छन्नी की सहायता से छान लेंगे जूस को, ताकि इसमें जो हम ऑरेंज का छिलके डाले हैं वो आसानी से छन जाए और एकदम स्मूथ क्रीमी टेक्सचर का हमारा जूस निकले, जिससे हमारा आइसक्रीम एकदम क्रीमी टेक्सचर का बनकर तैयार हो। तो आप देख सकते हैं जूस एकदम परफेक्ट क्रीमी टेक्सचर का हो गया है। जूस हमारा ठंडा हो गया है फ्रेंड। तो हम आइसक्रीम मोल्ड में आइसक्रीम नहीं जमा रहे हैं क्योंकि हमारे पास आइसक्रीम का मोल्ड नहीं है। तो हम पानी पीने वाला प्लास्टिक ग्लास में जमाएँगे आइसक्रीम। तो इस तरीके से ग्लास में हम जूस को डाल लेंगे। आप देख सकते हैं जूस कितना गाढ़ा हो गया है। ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है, परफेक्ट गाढ़ा हुआ है। इसी तरीके से हम चार ग्लास में जूस को डाल लेंगे। हम चारों ग्लास में जूस डाल दिए हैं। तो अब हम इसको कवर करेंगे फॉइल पेपर से। फॉइल पेपर से कवर करने से इसके ऊपर आइस नहीं जमेंगे और एकदम हमारा परफेक्ट बाज़ार जैसा आइसक्रीम बनकर तैयार होगा फ्रेंड। तो हम सारे ग्लास में कवर कर लिए हैं फॉइल पेपर से चारों ग्लास में, इस तरीके से आप देख सकते हैं। अब हम इसमें चाकू की सहायता से कट लगाएँगे और आइस क्रीम स्टिक डालेंगे। हमारे पास लंबा वाला आइसक्रीम स्टिक नहीं है तो हम इसी को डाल दे रहे हैं। इससे भी अच्छे आइसक्रीम बनकर तैयार हो जाएगा, कोई बात नहीं है। तो हम चारों ग्लास में चाकू की सहायता से कट लगाएँगे और बीच में आइसक्रीम स्टिक डाल देंगे। तो हम चारों ग्लास में आइसक्रीम स्टिक डाल दिए हैं फ्रेंड। तो चलिए अब हम फ्रिज में रख देते हैं, फ्रीजर में जमने के लिए आठ से दस घंटा तक या ओवरनाइट भी रख सकते हैं। हम ओवरनाइट आइसक्रीम को रखे हैं। तो ओवरनाइट के बाद हम सुबह आइसक्रीम निकाल रहे हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे परफेक्ट हमारा आइसक्रीम बनकर तैयार हुआ है, एकदम क्रीमी टेक्सचर में। तो हम कुछ सेकेंड के लिए पानी में रखेंगे और इस तरीके से हिलाकर निकाल लेंगे। वाह, आप देख सकते हैं कितने अच्छे एकदम क्रीमी टेक्सचर में और बहुत सुंदर कलर भी आए हैं हमारे ऑरेंज का आइसक्रीम बनकर तैयार हुआ है, एकदम परफेक्ट बाज़ार जैसा डिलीशियस देखने में भी लग रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी बनकर तैयार हुआ है, एकदम क्रीमी टेक्सचर में। तो आप इस तरीके से इस गर्मी में रियल ऑरेंज से एक बार आप इस आइसक्रीम को ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड। उम्मीद करेंगे आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा फ्रेंड। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।